हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel S V N education zone में। आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ TGT home science 2019 का सॉल्व Question paper के कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके TGT Home Science 2019 का part-2 है। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को like, share और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय पर मिलता रहे। तो चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो का हम अपना पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, शक्कर और नमक के साथ जल की थोड़ी मात्रा डैश के दौरान दी जा सकती है, उल्टी, समान जुकाम, कॉलिक, टॉन्सिल। तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, उल्टी। अगला क्वेश्चन है, डैश विकास का अर्थ है शरीर की गतियों पर नियंत्रण में प्रगति, तीव्र, धीमा, प्रेरण, औसत। तो इसका सही आंसर है प्रेरण। Option number C is a correct answer. नाखून काटना और अंगूठा चूसना डैश की आयु तक नज़रअंदाज किया जा सकता है, छः वर्ष, पाँच वर्ष, चार वर्ष, तीन वर्ष। तो इसका सही आंसर है तीन वर्ष। Option number D is a correct answer. Next question है, साबुन बनाने के लिए डैश प्रयुक्त होता है, बेसन, चावल, ज्वार, बाजरा। तो इसका सही आंसर है आपका बेसन। Option number A is a correct answer. Next question है, डैश छोटे बच्चों के लिए एक डर बढ़ाने वाला उद्दीपक है, वार्तालाप, सोच, एकांकीपन, दयालुता। तो इसका सही आंसर है एकांकीपन। Option number C is a correct answer. Next question है, भोजन संक्रमण भोजन में उपस्थित रोगजनक विषाणुओं रोगाणुओं को खा लेना है, सत, असत्य, सत्य, संबंधित नहीं है, संदेशपद है। तो इसका सही आंसर है आपका सत्य। Option number B is a correct answer. Next question है हमारा, सब्जियों के रेशे छूने में डैश होते हैं, ठंडे, निर्जीव, चमकदार, गर्म। तो इसका सही आंसर आपका ठंडे। Option number A is a correct answer. Next है, जंगली रेशम सूक्ष्मदर्शी के नीचे संवर्धित रेशम से भिन्न दिखता है, सत्य, असत्य, संबंधित नहीं है, विवादित है। तो इसका सही आंसर है आपका सत्य। Option number A is a correct answer. Next है, इंटरलेसिंग धागों के तानों बानों में अपनाए गए प्रणाली या डिज़ाइन के अनुसार डैश का नाम रखा जाता है, धागे, रेशे, वस्त्र, बुनाई। तो इसका सही आंसर है आपका बुनाई। Option number D.
नेक्स्ट है, पोषक तत्वों के दिए गए मात्रा के ऑक्सीकरण के लिए उत्पादित कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा और प्रयुक्त ऑक्सीजन की मात्रा के अनुपात को डैश लंबित के रूप में परिभाषित किया जाता है। बुद्धि, श्वसन, परिसंचरण, मूत्र। तो इसका सही आंसर है आपका श्वसन। Option number B is a correct answer. Next है, डैश शब्द रेशम और ऊन की भराई के लिए प्रयुक्त होता है। नेपलिंग, वेडिंग, मोयरिंग, ग्लेजिंग। तो इसका सही आंसर है welding. Option number B is a correct answer. Next है, फ्लैक्स के पौधे के लिए डैश प्राप्त करने के लिए रेपलिंग की जाती है। बीज, तने, पौधे, पौधा, लिनन। तो इसका सही आंसर आपका linen. Option number D is a correct answer. Next है, डैश उष्मा का कुचालक है। सूत, रेशम, लिनन, रियॉन। तो इसका सही आंसर है आपका रेशम। Option number B. Next question है, सर्फ एक डैश है। डिटर्जेंट, साबुन, कास्टिक सोडा, वसा। तो इसका सही आंसर है option number A detergent. Next है, प्रेम और स्नेह की आवश्यकता डैश आवश्यकता है। जैविक, अमानी, मनोसामाजिक, संवेदी। तो इसका सही आंसर है आपका मनोसामाजिक। Option number C is a correct answer. Dash बालक को पहला ढालने वाला मोल्डर है। सोशल, जल, परिवार, रेत। तो इसका सही आंसर है आपका परिवार। Option number C is a correct answer. Next है, सल्मोनेला भोजन विषाक्तता एक जैव जैवाणिक भोजन विषाक्तता है। सत्य, असत्य, संबंधित नहीं है, विवादित है। तो इसका सही आंसर आपका सत्य। Option number A is a correct answer. Next है, प्रकार प्रकार टू डायबिटीज मेलिटस डैश कहलाती है। इंसुलिन आधारित डायबिटीज मेलिटस, गैर इंसुलिन आधारित डायबिटीज मेलिटस, कुपोषण संबंधित मेलिटस, गर्भावस्था की डायबिटीज मेलिटस। तो इसका सही आंसर है आपका गैर इंसुलिन आधारित diabetes mellitus. Option number B is a correct answer.
नेक्स्ट है, प्रसव के बाद की अवधि डैश और दुग्धपान है। प्री पार्टम, पोस्टपार्टम, प्रसव परिपक्वता। तो इसका सही आंसर है पोस्ट पार्टम। तो option number B is a correct answer. Next है, विस्तरण शिक्षा में प्रतिभागिता डैश है जबकि विद्यालय उपस्थिति है। आवश्यक, ऐच्छिक, ऐच्छिक, आवश्यक, केवल आवश्यक, केवल ऐच्छिक। तो इसका सही आंसर आपका ऐच्छिक, आवश्यक। Option number B is a correct answer. Next है, आयोजनाबद्ध भागीदारी के कारण अभिवृद्धि के परिवर्तन के लिए उदाहरण है। साझेदारी और निर्णय निर्माण, आयु में परिवर्तन, लंबी बीमारी, प्राधिकार की स्थिति। तो इसका सही आंसर आपका साझेदारी और निर्णय निर्माण। Option number A is a correct answer. Next है, डैश यंत्र एक उपकरणीय या संप्रेषण यंत्र है जिसमें संदेश देखा जा सकता है पर सुना नहीं जा सकता। श्रव, दृश्य, दृश्य और श्रव दोनों कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आपका होगा दृश्य, option number B. Next question है, डैश वह व्यक्ति है जो परिचालन में संप्रेषण की प्रक्रिया आरंभ करता है। पर्यवेक्षक, आयोजक, श्रोता, संप्रेषक। तो इसका सही आंसर आपका संप्रेषक। Option number D is a correct answer. Next question है, डैश नेता इस प्रकार परिचालन करता है जैसे वह लोगों पर भरोसा नहीं कर सकता। लोकतांत्रिक, लेसेज फेयर, तानाशाही, समान। तो इसका सही आंसर आपका तानाशाही, option number C. Next question है, प्रारंभिक बाल्यकाल डैश आयु के नाम से भी जाना जाता है। जन्म पूर्व, गैंग पूर्व, यौन परिपक्वता पूर्ण। तो इसका सही आंसर आपका गैंग पूर्व, option number B is a correct answer. Next question है, डैश रोग प्रतिरोधकता प्रतिरोधकता जिसमें एक टीका दिए जाने के कारण या संक्रमण के परिणाम के रूप में अधिग्रहित किए जाता है। प्राकृतिक, सक्रिय, निष्क्रिय, अधिग्रहित। तो इसका सही आंसर आपका अधिग्रहित, option number D is a correct answer. Next question है, संप्रेषण का पूर्व कथन रूप है। बलबलाना, हाव भाव, भावनात्मक अभिव्यक्तियाँ, उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर है उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुर्दों के सही कार्य न करने के कारण जल का अवरोधन में परिणत हो जाता है। पसीना, भूख, शोध, प्यास। तो इसका सही आंसर है शोध। Option number C is a correct answer. Next question है, डैश में स्टार्च कणों के रूप में अनाज भोजन का मुख्य भंडार होता है। भ्रूण, भ्रूण पोषण, एल्वेरोन, क्यूटेम। तो इसका सही आंसर आपका भ्रूण पोषण। Option number B is a correct answer. Next है, दुग्ध का खमीरी उत्पाद है। घी, पनीर, बटर, खोया। तो इसका सही आंसर है paneer. Option number B is a correct answer. Next question है, बिस्तर बनाना डैश ऊर्जा वाला कार्य है। हल्की, मध्यम, भारी, अत्यंत भारी। तो इसका सही आंसर है भारी। Option number C. Next question है, पार्क के अनुसार आराम मानव व्यवहार का प्रेरणा मूल है। सत्य, असत्य, संबंधित नहीं है, विवादित है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्णय लेने में तीन चरण डैश द्वारा दिए गए। ओगेल, जॉन डेवे, स्वामीनाथन, श्री लक्ष्मी। तो इसका सही आंसर है John Dewey. Option number B is a correct answer. Next question है, डैश एक संसाधन है जो हम सब साझा करते हैं, हालांकि यह वे है जिसके प्रति हम समानता लापरवाह रहते हैं। धन, समय, ऊर्जा, जल। तो इसका सही आंसर है आपका समय। Option number B is a correct answer. Next है, परिचालन चार्ट एक कार्य को करने में प्रयुक्त विधि का चरण दर चरण वर्णन है। सत्य, असत्य, संबंधित नहीं है, विवादित है। तो इसका सही आंसर आपका असत्य। Option number B is a correct answer. Next question है, डैश आय संतोष का वह प्रवाह है जो प्रतिदिन के अनुभव से उत्पन्न होता है। आत्मिक, धन, वास्तविक, गुणवत्ता। तो इसका सही आंसर है आपका आत्मिक। Option number A is a correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश आवश्यक रूप से उपलब्ध अवसरों पर आधारित कार्य योजन का निरूपण है। आयोजना, स्वीकार करना, कार्य करना, चुनना। तो इसका सही आंसर आपका आयोजना, option number A is a correct answer. Next है, डैश मानक बृहद स्तर पर समुदाय द्वारा स्वीकृत नहीं है। परंपरागत, ए और डी दोनों, ना तो ए ना ही डी, परिवर्तनशील। तो इसका सही आंसर है आपका परिवर्तनशील, option number D is a correct answer. Next question है, एक बालक की शिक्षा डैश निर्णयों का उदाहरण है। परिणाम, समूह, व्यक्ति, तकनीकी। तो इसका सही आंसर है व्यक्ति, option number C is a correct answer. Next question है, कार्य के सरलीकरण को कार्य करने की साधारणतम, सरलतम और शीघ्रतम विधि को सचेत होकर ढूंढने के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, यह किसने कहा? Nickel and Dorsey, Gross and Kendall, Verghese Vogel, Elizabeth Hurlock. तो इसका सही आंसर है आपका Nickel and Dorsey, option number A is a correct answer. Next question है, तीन मुख्य शरीर भा, भारों को सीधी रेखा में लेना या सिद्धांत पर लागू होता है। शरीर की स्थिति में परिवर्तन, उत्पादन क्रम में परिवर्तन, तैयार उत्पाद में परिवर्तन, कच्चे पदार्थों में परिवर्तन। तो इसका सही आंसर है शरीर की स्थिति में परिवर्तन, option number A is a correct answer. Next question है, मालिक की सेवा मजदूरी है जबकि बैंक मैनेजर की सेवा है पुरस्कार, ऋण, वेतन, बोनस। तो इसका सही आंसर है वेतन, option number C is a correct answer. Next question है, महत्वपूर्ण आवश्यकताओं को डैश योजना में नज़रअंदाज किया जा सकता है। मानसिक, लिखित, अर्धलिखित, कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है आपका मानसिक, option number A is a correct answer. Next question है, डैश के अनुसार मानव का आवास बृहद तत्वों से सुरक्षा से अधिक बहुत कुछ होता है। ग्रास एंड कैंडल, बेयर, अग्न, टेसिक, नीरू गर्ग। तो इसका सही आंसर है option number B bear. Next question है, डैश बल्ब टेबल लैंप में प्रयुक्त होते हैं। तापदीपी, प्रतिदीपी, ट्यूब, मेज। तो इसका सही आंसर है तापदीपी, option number A is a correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश रंग का नाम दर्शाता है, प्रकाश, वर्ण, मान, गहराई। तो इसका सही आंसर होगा आपका वर्ण, ऑप्शन नंबर बी। फूलों की व्यवस्था का उद्देश्य चारों ओर खुशी, जीवन और सौंदर्य भरना है, यह किसने कहा? ए एच रट, रहीना बेगम, श्री लक्ष्मी, सुमति मुदाम्बी। तो इसका सही आंसर है A H Rudd, option number A is a correct answer. Next question है, बुफे के लिए मेनू इस प्रकार होनी चाहिए कि मेहमान उसे खा सके, साधारण रूप, सरलता, कठिनाई, महत्वाकांक्षा। तो इसका सही आंसर होगा आपका सरलता, option number B is a correct answer. Next question है, आठवें हफ्ते से जन्म तक भ्रूण डैश कहलाता है, फिट्स, भ्रूण, युग्मज, अंड। तो इसका सही आंसर होगा fetus, option number A is a correct answer. Next question है, शरीर में कार्य पर भोजन का अध्ययन डैश के रूप में परिभाषित है, विज्ञान, खाद्य विज्ञान, पथ्य, पोषण। तो इसका सही आंसर होगा पोषण, option number D is a correct answer. Next question है, मानव दूध के 100 मिलीलीटर में डैश ग्राम प्रोटीन होता है, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4। तो इसका सही आंसर होगा मानव दूध के 100 मिलीलीटर में 1.2 ग्राम प्रोटीन होता है, option number B is a correct answer. Next question है, अनियमित बोवेल रिक्त होना या रिक्त ना होना कहलाता है, डायरिया, पेचिश, कब्ज, कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा कब्ज, option number C is a correct answer. Next है, विशिष्ट पदार्थ के प्रति ऊतकों की प्रतिक्रिया डैश कहलाती है, एक्जिमा, एलर्जी, फिट्स, टिटनेस। तो इसका सही आंसर होगा allergy, option number B is a correct answer. अगला क्वेश्चन है, डैश एक बच्चे का शारीरिक, भावनात्मक और बौद्धिक क्षमता को विकसित करता है, खेलना, खाना, चिल्लाना, अनुपूरक लेना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, खेलना। आज की इस वीडियो का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, डैश रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक है, vitamin A, vitamin K, vitamin C, vitamin D. तो इसका सही आंसर होगा vitamin K, option number B is a correct answer. Thank you.